बहुत बहुत स्वागत आप सब लोगों का Jeevan Utsah News पर। मैं रमेश शर्मा आज आपको फिर एक बार लेकर चल रहा हूं। जिंदगी भर की जितनी भागदौड़ हम करते हैं, चाहे हम राजनीतिक खबरों की बात करते हैं, करप्शन की बात करते हैं, आज हम सबसे दूर एक ऐसे प्रतिभा की तरफ लेकर चल रहे हैं जिस प्रतिभा को आपके बीच में लाने का जो उद्देश्य है वो यह है कि हर एक व्यक्ति भगवान ने उसको एक अलग योग्यता दी हुई है और उस योग्यता का अर्थ केवल ये नहीं है कि वो योग्यता केवल वहीं तक ही सीमित रहे, बल्कि वो योग्यता समाज में एक प्रेरणा भी बन जाती है। आज हम आपको एक ऐसे व्यक्ति से मिलाने जा रहे हैं जो नेपाल से बिलोंग करते हैं और गौतम प्रसाद जिनका नाम है। नाम तो इनका गौतम प्रसाद है, किंतु इनको वर्डमैन के नाम से लोग जानते हैं। हिमाचल प्रदेश में ये काफ़ी लंबे समय से, पिछले चार पाँच वर्षों से रह रहे हैं और आप बिलीव करेंगे लगभग 250 से ज़्यादा पक्षियों की आवाज़ ये व्यक्ति निकाल सकते हैं। एक ऐसा टैलेंट हम आपके बीच में लाने जा रहे हैं। आप इनके बारे में जानने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि आजकल ये जाहू में एक होटल एंड रेस्टोरेंट है, वहाँ पर ये कार्यरत हैं, कार्य कर रहे हैं। और इनसे जब हमारी मुलाकात हुई तो हमें बहुत ही अच्छा लगा और हमें लगा कि एक ऐसे टैलेंटेड व्यक्ति को, हालांकि समाज में इनकी पहचान है, हर जगह इनको लोग जानते हैं, इलेक्शन कैंपेनिंग में भी ये जाते हैं, लेकिन फिर भी Jeevan Utsah News के माध्यम से मैं इनको आपके बीच में आज लाना चाहूँगा और इनके टैलेंट को आपके बीच में दिखाना चाहूँगा ताकि आप भी मनोरंजन प्राप्त कर सकें और समाज के लिए एक प्रेरणा भी बन सकें। तो चलिए आपकी बात कराते हैं, मुलाकात कराते हैं गौतम प्रसाद जी से और सुनते हैं इनके अनूठे जो इनकी कला है उसके बारे में। तो चलिए बात कराते हैं आपकी गौतम प्रसाद से। गौतम प्रसाद जी, बहुत बहुत स्वागत आपका Jeevan Utsah News पर। सबसे पहले तो आप अपने बारे में बताएं, आप क्या हैं, कहां से हैं और आज आपकी जो कला है उसके बारे में हम अगला सवाल पूछेंगे।
बेसिकली मैं नेपाल से हूँ। अभी मैं हिमाचल प्रदेश में हर जगह में एक कैंपेनिंग प्रोग्राम चला रहा हूँ। ये प्रोग्राम का नाम है सेव बर्ड सेव इन्वायरमेंट, पंछी बचाओ पर्यावरण बचाओ और पेड़ लगाओ।
जी गौतम प्रसाद जी, जैसा कि हमें जानकारी मिली है, हमने आपसे व्यक्तिगत समझा भी है, आप बहुत सारे पक्षियों की आवाज़ें निकाल लेते हैं। पहले तो मैं पक्षियों की आवाज़ सुनने से पहले ये जो टैलेंट आपके अंदर है, इस टैलेंट की पहचान आपको कब हुई और कैसे हुई?
2005 से मैंने पक्षी का आवाज़ निकालना शुरू किया है। मैंने एक टेलीविज़न में प्रोग्राम देखा था, एक्शन टेलीविज़न में, वहाँ पर हर आदमी अलग अलग आदमी का आवाज़ निकाला, कोई ट्रेन के, बाइक, हर तरह का आवाज़ निकाले थे। मैंने सोचा ये पक्षी का आवाज़ क्यों नहीं निकाल रहे, मेरे को प्रेरणा मिला वो टेलीविज़न से। उसके बाद मैंने आवाज़ निकालने के लिए जंगल में जाना शुरू कर दिया। ये आठ नौ साल में जंगल बैठ कर सीखा हूँ।
अच्छा, तो जब आपने सीखा आठ नौ साल आपने इसको पूरी प्रतिभा को सीखा, तो आज आप बहुत सारे पक्षियों की आवाज़ें निकाल लेते हैं। हम चाहेंगे कि आप दर्शकों को पहले थोड़ा नमूना दें कि किस तरह की आवाज़ें निकाल लेते और कितने पक्षियों की निकाले, तो कि ढाई सौ पक्षियों निकालना तो बड़ा लंबा टाइम लग जाएगा, पर मैं चाहूँगा कि पहले कुछ पाँच सात दस नमूने जो यहाँ के पक्षी जिनको लोग जानते हैं ज़्यादातर, उनकी निकालना शुरू करें।
और जब सबसे पहले मैं सुनाना चाहता हूँ, हमारा सबसे पहले शुरू करते हैं हिमाचल का राज्य पक्षी जुजुराना। ये हिमाचल का राज्य पक्षी भी है। इनका आवाज़ मैंने सीखा था कुफरी में काफ़ी टाइम लगा के, क्योंकि ये जुजुराना पक्षी हर टाइम आवाज़ निकालते नहीं है।
जी।
जब डराने लगते, भागने लगते, बहुत शोर करते, इस तरह बोलते, ऐसा होने लगते। जब बैठने लगते आराम से छोटी सी आवाज़ बोलते, इस तरह बोलते, इस तरह आवाज़ नहीं। इसको हिमाचल राज्य पक्षी जुजुराना बोलते। जैसे हम हिमाचल में नॉर्मल जगह हर जगह मिलने वाला पक्षी होता है, हम कहीं स्यारी बोलते, कहीं स्याटी बोलते, कहीं घुटारी बोलते, इनका नाम अलग अलग होते हैं हर डिस्ट्रिक्ट में। इनका आवाज़ बहुत तीखा सा होते है, अच्छा भी होता है, इस तरह बोलते, ऐसा होता है। जब खतरा हो, डेंजर हो तो शोर करते, इस तरह बोलते। हर टाइम इनका आवाज़ अलग अलग होता है। और हिमाचल में हर जगह लोगों वाले पक्षी मिलते हैं, उसको बोलते हैं छनछला बोलते हैं, लंबे पूंछ वाला, वो हर जगह मिलता है।
जी।
उनका आवाज़ इस तरह होता है, ऐसा होता है। वो हर जगह पक्षी मिलते हैं, कौवा ही मिलते हैं हिमाचल में। कौवा भी हिमाचल में हर समय, हर लगभग मैंने सारा डिस्ट्रिक्ट घूम चुका हूँ, हर जगह में मिलने वाला कौवा एक ही मिलता नहीं। जैसे शिमला साइड पहाड़ियों में मिलने वाला कौवा बड़ा कौवा होता है, उनका आवाज़ अलग सा होता है, इस तरह बोलते, ऐसा होता है। एक होते पहाड़ में मिलने वाला काला कौवा, वो आवाज़ बड़े बोलते, इस तरह बोलते, ऐसा होता है। और शेर बाजार में मिलने वाला कौवा तो गर्दन में व्हाइट होने वाला आवाज़, इनका आवाज़ इस तरह होता है, ऐसा होता है। हर जगह में कौवा का आवाज़ भी अलग अलग होता है।
जी, अभी तो ये आपने चार पांच पक्षियों की आवाज़ हमें सुनाई और बिल्कुल एकदम ऐसा लगा जैसे पक्षी ही बिल्कुल बोल रहे हैं। अच्छा, हमारे यहाँ पर मैं पर्टिकुलर कुछ पक्षी बोलूँगा तो आप उनकी भी आवाज़ निकाल सकते हैं। जैसे हमारे यहाँ तोता होता है, तोता ग्रीन, तो जो हरा तोता जिसको आप बोलते हो, अगर नेपाल में भी होता होगा, यहाँ भी तोता होता है, तो तोता किस तरह से बोलता है?
तोता को ही आवाज़ थोड़ा अलग अलग होता है। जैसे एक, एक बोलते हैं हरा वाला तोता, हरा वाला तोता का आवाज़ छोटी सी इस तरह बोलते, ऐसा होता है। जो झुंड में रहना तोता होते वो ज़्यादा शोर करते भागते, इस तरह बोलते, ऐसा होता है।
और कोई पक्षी जो जो आपको लगते हैं आप उनको बताते जाइए साथ साथ में, क्योंकि आप ज़्यादा पक्षियों को जानते हैं।
जैसे वही हर जगह मिलने वाला पक्षी मोर ही मिलता है।
मोर,
जब मोर नाचने लगते, अकेला होते, उनका आवाज़ लंबी से बोलते, इस तरह बोलते, ऐसा होता है। तो इकट्ठे होते दो तीन, उनका आवाज़ लंबी से होते, इस तरह बोलते, ऐसा होने लगते हैं। इसको हम बोलते हैं मोर। और दूसरा हर जगह मिलने वाला पक्षी कोयल मिलता है।
कोयल,
कोयल का आवाज़ थोड़ा अलग होता है। कोयल अकेला हो तो उनका आवाज़ बहुत लंबी से होती, इस तरह बोलते, ऐसा होता है। अकेला हो तो लंबी से बोलते, इस तरह बोलते, उसका आवाज़ थोड़ा अलग अलग होते हैं।
और जो भी पक्षी आपको लगते हैं आप वो बोलते जाइए, क्योंकि मैं तो बहुत सारे पक्षियों का नाम नहीं जानता हूँ, पर आप साथ साथ में बोलते जाएंगे तो क्योंकि आप जानते हैं तो बता, आगे दर्शकों को पता लगता रहेगा।
बात ऐसा है कि खुद मैं भूल चुका हूँ, क्योंकि ये लॉकडाउन की वजह से जंगल जंगल में इधर उधर तो जाता हूँ पक्षी का आवाज़ सीखने के लिए।
लॉकडाउन की वजह से।
ये बात ऐसा होता है कि जो प्रोग्राम करते करते पता चलता है पक्षी का आवाज़ ये है।
अच्छा, कबूतर की आवाज़ निकाले,
हाँ, कबूतर कबूतर का आवाज़ थोड़ा अलग होता है। जैसे कबूतर अकेला हो तो उनका आवाज़ छोटी छोटी इस तरह बोलते, ऐसा होने लगते। जब कहीं जाना हो, कुछ करना हो तो उस टाइम उनका आवाज़ ज़्यादा शोर करते, इस तरह बोलते, ऐसा होता है। एक मिलता है उल्लू।
उल्लू।
उल्लू का आवाज़ सुबह चार बजे पाँच बजे टाइम में बोलते, ज़्यादा शोर। उल्लू का आवाज़ इस तरह होता है। हाँ, सुनो, उल्लू का आवाज़ है।
अच्छा, ये उल्लू की होती है। अच्छा, हम कई बार सुनते हैं लेकिन हमें हमने सोचा पता नहीं कौन सा पक्षी। अच्छा, उल्लू होता है ये, पहली बार पता लगा मुझे उल्लू की ऐसी आवाज़ होती है।
हाँ, ये उल्लू है। हाँ, जब भागने के टाइम में उल्लू का आवाज़ इस तरह होता है। जब उल्लू अकेला बैठता है उनका आवाज़ छोटी सी इस तरह बोलते, इसका मतलब है उल्लू बैठा हुआ है,
अच्छा
ऐसा किया तो उल्लू वहां से भाग चुका है।
अच्छा अच्छा, उल्लू के साथ में मुर्गे की भी आवाज़ आप निकाल लेते होंगे, क्योंकि मुर्गा तो कॉमन है एक।
नहीं, मुर्गा का आवाज़ मैंने सीखा नहीं हूँ, क्योंकि मुर्गा का आवाज़ इस तरह होता है जैसे घर में रहना मुर्गा जंगली मुर्गा में अलग अलग होते हैं।
अच्छा।
क्योंकि अब मैं मैंने जो पक्षी का आवाज़ सीखा है जो जंगल में रहने वाला दुर्लभ होता है।
अच्छा, जंगली मुर्गे का नहीं आप निकाल सकते।
जंगली मुर्गा का आवाज़ घर में रहना जंगली मुर्गा का ज़्यादा आवाज़ अंतर नहीं होता। जैसे घर में रहना मुर्गा का आवाज़ होते ऐसा होता है, और जंगली मुर्गा का आवाज़ अलग होते। जंगली मुर्गा का आवाज़ छोटी सी होती, इस तरह बोलते, बस ऐसा होता है। जब भागने वाले डराने वाला उनका आवाज़ थोड़ा अलग होता है। घर में जंगल में मुर्गा सेम टू सेम, जब डराने लगते भागने लगते हैं उस टाइम उनका आवाज़ इस तरह होता है।
ऐसा होता।
काफ़ी ताकत लगानी पड़ रही है आपको इसके अंदर, ये मतलब बड़ा प्रैक्टिस का कार्य है।
हाँ।
चिड़िया जो होती है, चिड़िया एक बड़ा स्पेशल, हाँ गुरैया बोलते हैं आप इसको, हमारे यहाँ चिड़िया बोलते हैं, चढ़ती रहती हैं।
गुरैया बोलते हैं हम पर।
चिड़िया की आवाज़ भी निकाल लेते हैं आप?
नहीं, चिड़िया का हिमाचल के जैसे मैं चिड़िया को दो तीन तरह के चिड़िया का आवाज़ सुना एक होता है कहीं फुजुड़िया बोलते हैं, कहीं फिंजू बोलते हैं ना।
जी।
हाँ जैसे एक होते स्पियारो बोलते घर में घोंसला बनाने वाले, उनका आवाज़ बहुत छोटी सी इस तरह बोलते, ऐसा होता है।
हाँ हाँ।
जो शिमला साइड हिल एरिया में रहने वाला हर जगह जो फूल को गाछी में एक सुबह सुबह चार बजे पाँच बजे लग रहा है कोई जंगल में कोई गाना गा रहा हो, सुबह सुबह बड़ी अच्छा गाना गाते हैं इस तरह। एक ऐसा होता है। एक होते हैं बुलबुल, बुलबुल तो हर जगह मिलता है।
हाँ बुलबुल बुलबुल।
बुलबुल का आवाज़ खास अच्छा होता भी नहीं है, क्योंकि बुलबुल पंछी बहुत अच्छा है, लेकिन बुलबुल का आवाज़ छोटी सी होती, इस तरह बोलते, बस ऐसा होता है।
अच्छा, और कोई पर्टिकुलर पक्षी आपको लग, चील की जैसे आवाज़?
ईगल चील को आवाज़ होता नहीं, क्योंकि ईगल का आवाज़ जो होता है नीचे तक आवाज़ हमको सुनने को मिलता नहीं है। एक होते हैं गिद्ध होता वल्चर, वो क्या करता है बाकी टाइम गिद्ध आवाज़ वो आवाज़ निकालता नहीं, जब खाना मांस खाने के टाइम है उस टाइम वो ज़्यादा शोर करता है, इस तरह बोलते, बाकी टाइम वो साइलेंट होता है।
अच्छा। हाँ।
जब मांस खाने के टाइम में उनको खुशी मिलती है उस टाइम बोलते। एक होते हैं ब्लैक काइट बोलते हैं हम ईगल, बाज जो बोलते हैं ना हम, उनका आवाज़ नीचे तक पहुंचता नहीं।
जी। हाँ बाज।
एक आवाज़ ईगल होता है, आवाज़ कभी कभार आवाज़ सुनने को मिलता है, वो आवाज़ निकालता है सिट्ठी मार के, सेम सिट्ठी मार के किसी को लग रहा है कोई सिट्ठी मार छोटी चीज इस तरह बोलते, हाँ आवाज़ नीचे इस तरह को सुनने में, जिसका हम ईगल बोलते, वल्चर गिद्ध बोलते।
अच्छा। अच्छा, मैं मुझे लगता है कि मैंने काफ़ी सारे पक्षियों की अपनी तरफ से पूछ ली हैं, मुझे नहीं पता था कि आपको आती हैं, लेकिन मैं जनरली वैसे पूछ ली हैं। टैलेंट जो आपके अंदर आया है, तो इस टैलेंट की वजह से अभी तक आपको कहाँ तक अप्रोच मिली है, कहाँ तक आप अपनी ज़िंदगी में, क्योंकि ये एक हुनर है, एक टैलेंट है, और ये टैलेंट हर व्यक्ति के अंदर नहीं हो सकता, तो इस टैलेंट की वजह से आपको अभी तक क्या अचीवमेंट्स मिले हैं?
और सबसे पहले तो एक तो गिनीज बुक में, लिम्का बुक में नाम आ चुका है 2008 में, अभी लगभग 10-11 साल हो गया, संसार में कोई नहीं, हम अकेले हैं, तो खुशी की बात तो ये है।
वेरी गुड। अच्छा, वेरी गुड, बहुत बढ़िया।
और दूसरा बात यह है कि अभी एक साल पहले अभी 2019 में डिस्कवरी साथ जुड़ा हुआ था, शूटिंग करके आया हूँ।
अच्छा।
अब आने के लिए जस्ट थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा, थोड़ा काम तो हो रहा है, शूटिंग हो रहा है।
जी।
अब बाकी अचीवमेंट तो यही है, हर जगह में जाओ प्रशंसा होता है, सम्मान होते हैं, इंटरनेशनल अवार्ड मिलता है। जैसे हम स्कूल में कॉलेज हम लेक्चर भी देते, बच्चे को हम पर्यावरण के बारे में बताते, पक्षी के बारे में बताते, खुशी मिलती है कि जो हमने 8-9 साल जंगल बैठ के मैंने जो सीखा है आज मैं स्टूडेंट को, हर आदमी को बताने के लिए बहुत खुशी मिलती है।
अच्छा, यहाँ पर मेरा एक बड़ा कॉमन सा सवाल है, क्योंकि देखिए माँ बाप हमेशा ये सोचते हैं कि हमारे बच्चे पढ़ लिख जाएं, कुछ अच्छे बन जाएं। तो जब आप अपने घर में आठ नौ साल पक्षियों की आवाज़ें सीखने के लिए जा रहे थे, तो आपके माता पिता ने या परिवार ने कभी विरोध नहीं किया इस बात को लेकर कि भाई क्या काम कर रहे हो, इस काम का क्या फ़ायदा है?
विरोध का पूछो मत, घर से मेरे को दो चार बार निकाल दिया मेरे यहाँ सब घर में का शुरू शुरू में तो, क्योंकि गाँव में आपको पता ही है, गाँव के लोग तो थोड़ा भोले भाले होता है, क्योंकि अगर नया काम करना चाहिए, एक्स्ट्रा करना चाहिए, उनको सोचते नहीं है।
हाँ जी।
ऐसा बोलते हैं कि फलाना वो दूसरा का बेटा दूसरा वो डिग्री पास कर रहा है, कॉलेज जा रहा है, वहाँ जा रहा है, इतना अच्छा बढ़िया काम करे, तो काम काम कुछ काम धंधा नहीं है, जंगल जंगल घूमता रहता है, ये सीखने से फ़ायदा नहीं है, कुछ नहीं है।
जी।
दो चार लोग गाँव में बोलते रहते, मैं सुनता रहता था, जंगल बैठता रहता था। जंगल बैठते बैठते दो चार बार न्यूज़ में टेलीविज़न जब गांव गांव घर को लोकल टेलीविज़न आना शुरू हो गया, सबको लगा कि थोड़ा नया है।
हाँ।
उसके बाद मैं गांव छोड़ के भागे में चला गया काठमांडू, जो नेपाल की राजधानी है, वहाँ जाके मीडिया से साथ बात बात करना शुरू कर दिया, हर जगह में प्रोग्राम करना शुरू कर दिया, नेशनल टेलीविज़न में आना शुरू किया, नेपाल सरकार की ओर से राष्ट्रीय पुरस्कार मिला।
अच्छा।
उसके बाद सब कुछ मिलने के बाद घर परिवार को लगा कि हाँ थोड़ा नया करना चाहिए, क्योंकि इतना मैं पढ़ा लिखा तो नहीं हूँ, तभी मैंने ये पंछी के बारे में हर चीज़ बारे में किताब में मिलता है, हर जगह कभी पक्षी पंछी विशेषज्ञ के साथ मिलना, कभी डॉक्टर के पास मिलना, पंछी को काम करने वाले, सीखते सीखते अभी मैं फ़िलहाल मेरे ख्याल से मैं दस बारह पक्षी ऐसा मैं बुला भी सकता हूँ, बात भी कर सकता हूँ।
अच्छा, मैं यहाँ पर एक डेमो लेना चाहूँगा एक।
हाँ,
क्या ऐसा संभव है कि अभी हम यहाँ पर कोई पक्षी को बुला लें और आप उससे बात करें? क्या ऐसा पॉसिबल है? मैं चाहूँगा कि आप ऐसा करके दिखाएं, थोड़ा डेमो करके दिखाएं।
क्योंकि ये बात ऐसा है, थोड़ा जंगल एरिया हो तो ठीक था, यहाँ
देखिए हैं पक्षी यहाँ पर आसपास में हैं, कोशिश करिए क्या पता आ जाएं, कोशिश करें, कौ या कोई भी जो आपको लगता है।
नहीं, मेरे ख्याल से कौवा तो आ ही जाएगा।
हाँ, कौवा बुला लो, चलो कौवा बुला लेते हैं।
एक बार ट्राई कर लेते, क्योंकि समय ऐसा है ना।
यहाँ कुटारियाँ भी बैठी हुई हैं यहाँ साथ में, वो सामने बैठी है कुटारी।
नहीं कुटारी आ नहीं सकती, क्योंकि हाँ,
अच्छा कौवा बुला लें जरा एक बार, देखते हैं कौवा आ गया। वाह क्या बात है।
क्योंकि हर पक्षी को बुलाने के लिए थोड़ा टाइम लगता है, वो आ गया, थोड़ा टाइम लगता है,
हाँ कोई नहीं कोई नहीं, लगे आने लगे आने लगे आने, आगे दो तीन कौवे आगे हैं। आप आपका ट्राई ट्राई करो, मैं चाहूँगा कौवे। वाह आ गए यार कौवे ऊपर।
नीचे आते रहे कौवे, नीचे आदमी से डरता है ना ज़्यादा।
हाँ कोई नहीं, आप आप करते रहिए, एक आधा आएगा इधर सामने, आ गए ऊपर तो आ गए हैं।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। मैं आपको दर्शकों को बताना चाहूँगा कि आप यकीन करेंगे कि जब इन्होंने आवाज़ निकालनी शुरू करी तो ऊपर कैमरे पे हम दिखा नहीं पाए आपको, लेकिन चार पांच कौवे ऊपर छत पे आकर बैठ गए हैं। ये बड़ा कमाल का टैलेंट मैंने आज देखा है और मैंने पहली बार अपनी ज़िंदगी में इस तरह की चीज़ें देखी हैं। गौतम प्रसाद जी, यार आपको बहुत बहुत हमारी तरफ से बधाई और शुभकामनाएं। भगवान आपको और तरक्की दे ज़िंदगी में और कामयाब करे। और जिस तरह का टैलेंट आपके अंदर है, ये टैलेंट कहीं ज़रूर आप किसी को विरासत में दे के जाइएगा, क्योंकि आज के समय में जिस तरह से पशु पक्षियों के ऊपर जिस तरह से आप सरकार ने भी अब नियम बना दिए हैं कि उनका कोई भी व्यक्ति बंधन नहीं कर सकता, उनको बांध नहीं सकता, उनको पिंजरे में नहीं डाल सकता है। आज आप एक बहुत ही बेहतरीन कार्य कर रहे हैं जो हमारी समाज, हमारी संस्कृति को एक बार फिर लोगों के बीच में ला रहे हैं। आपका हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और jeevan utsah news की तरफ से सभी दर्शकों से मैं कहना चाहूँगा कि आप गौतम प्रसाद जी के इस टैलेंट को शेयर ज़रूर कीजिएगा। यार ज़िंदगी में अपने लिए तो बहुत लोग करते हैं, लेकिन दूसरों के लिए करना बहुत बड़ी बात है। और जिस तरह से इनके अंदर टैलेंट हमने देखा है, हम सैल्यूट करते हैं इनके टैलेंट को। आप सब लोग भी इस न्यूज़ को शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिएगा। वैसे तो ये हमारा दोस्त जो है वो गिनीज बुक में, लिम्का में इसका इनका नाम है, लेकिन इसके साथ साथ में हम चाहते हैं कि इनको ख्याति मिले, समाज के अंदर सरकारों की भी नज़र इनके ऊपर जाए और इनका जो टैलेंट है उस टैलेंट को एक राइट प्लेटफॉर्म ज़रूर मिले। बहुत बहुत धन्यवाद jeevan utsah news के साथ बने रहने के लिए। Thank you very much.